अस्सलाम वालेकुम, हेलो my YouTube friends. आज हम बहुत खूबसूरत सा स्टिच बना रहे हैं और ये बॉर्डर स्टिच है। आप इसे बॉर्डर के तौर पे किसी भी चीज़ के ऊपर बना सकते हैं, अपनी साड़ीज़ के ऊपर, शर्ट्स के बाजुओं के आगे, उसके दामन के ऊपर। इसे इस तरह से नेकलाइन के साथ साथ ले आएँ। स्क्वायर में है तो ये नेकलाइन, और इसी तरह से अगर आप इस तरह ड्रा करते हैं तो ये सर्कल वाले में भी बहुत खूबसूरत बनता है। तो उसके लिए हमने पहले क्या करना है कि हमने एक ये इस तरह से सर्कल काट लेना है, ठीक है। ये देखें, ये मैंने एक पेपर के ऊपर एक सर्कल काट लिया है और इसका जो डायमीटर है वो है टू एंड हाफ इंच। और इस तरह से आपने यूं पहले इसको फोल्ड करना है, पेपर को ऐसे हाफ में ऐसे फोल्ड कर लिया, फिर इसे आपने यूं ऐसे करना है, फिर इस तरह से करना है और यूं इस तरह से इसका सर्कल काट लेना है। अब हमने हाफ सर्कल इधर ड्रॉ किया है, ये देखिए इस तरह से मैंने रखा इसे हाफ करके सर्कल को, और यूं इस तरह से मैंने इसे ड्रॉ कर लिया ऐसे। और ये अक्सर आप पूछ रहे होते हैं कि ब्लैक कपड़े के ऊपर आप किस तरह से ड्रॉ करते हैं, तो ये मैंने चौक के साथ ड्रॉ किया है। ये टेलरिंग चौक जो होता है इसके साथ आप पेंसिल्स भी यूज़ कर सकते हैं, अगर आपको मिल जाए क्रेयॉन पेंसिल्स तो उसके साथ आप कर लें ड्रॉ। अगर आपको दूसरी जैसे वाइट पेंसिल हो तो उसके साथ भी ड्रॉ हो सकता है। ये मैं एंकर के थ्रेड यूज़ कर रही हूँ, आप इसमें किसी भी ब्रांड का कोई सा भी थ्रेड यूज़ कर सकते हैं जो आपको ईजीली अवेलेबल हो। मैं इसमें सिक्स स्ट्रैंड्स ही ले रही हूँ धागे के। पहले हम इसमें स्ट्रेट स्टिचेस लगाएंगे, यहाँ से हम बिल्कुल नज़दीक नज़दीक लगाएंगे, फिर इसके साथ से हमने दोबारा निकाल लेना है। अगर हम यहाँ से इस साइड पे लेके आएंगे तो इसमें धागा हमारा बहुत ज़्यादा यूज़ होगा, वेस्ट जाएगा, इसलिए हमने उसी साइड पे फिर दोबारा से इसको निकाल लेना है।
ये टोटल थर्टी टू हैं, थर्टी टू टाइम्स हैं। तो अब हम क्या करेंगे, ये फोर को सेपरेट कर लेंगे। अब अगले फोर ले लेंगे हम ऐसे ही। अब हम इसका सेकंड स्टेप करेंगे। तो उसके लिए हम पहले, क्योंकि हमें इन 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 चार को इकट्ठा करना है, दो इस साइड से दो इस साइड से, इसलिए ये वाले जो एक्स्ट्रा से हैं हम इन्हें पहले टैग कर लेंगे ऐसे। अब हम यहाँ पे सेंटर में निकाल लेंगे नीडल, इनके सेंटर में, और इस साइड से दो ले लेंगे और दो इस साइड से लेके यहाँ पे ऐसे, दो इस साइड से लिए और दो इस साइड से लिए, और यहाँ पे अब हम इसका थर्ड स्टेप बनाते हैं। तो उसके लिए ये दोबारा हम जो पहले वाले ये ये वाले जो टू इधर से लेंगे और ये वाले हम इन्हें ऐसे कट। अगर आप चाहें तो इसमें हम बीड्स भी लगा सकते हैं हर जगह पे ही इन सब स्टेप्स के ऊपर। अच्छा, यहाँ अगर आप चाहें तो फ्रेंच नोट्स के साथ भी इसे फिल कर सकते हैं, अदरवाइज़ आप पर्ल का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। अब हम इसकी साइडों पर भी यूँ इस तरह से पर्ल्स लगा लेंगे।
और एक दफ़ा यहाँ हम इसको टैग कर देंगे इधर, ताकि ये ऊपर की तरफ नहीं उठे। इस तरह से देख कितना खूबसूरत ये लग रहा है। आप इसे बॉर्डर के तौर पे कहीं भी यूज़ कर सकते हैं। अगर आपने इसको पूरा सर्कल बनाना है तो फुल सर्कल भी आप ड्रॉ करके इस तरह से इसका बॉर्डर बनाएं और अपनी शर्ट्स के अंदर फुल सर्कल आप ड्रॉ कहीं कहीं ड्रॉ कर लें आप, तो ये बहुत खूबसूरत सा पैटर्न बन जाता है। आप इसे मोटिव के तौर पे पीछे ये फुल सर्कल फोर बनाएंगे शर्ट के पीछे तो बहुत खूबसूरत लगते हैं। इस तरह स्लीव्स के ऊपर भी आप बना सकते हैं। तो ये था हमारा आज का खूबसूरत सा स्टिच। होपफुली आप लोगों को बहुत पसंद आया होगा। प्लीज़ इसे फैमिली और फ्रेंड के साथ शेयर करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और मेरा दूसरा channel Fyms kitchen and lifestyle को भी सब्सक्राइब करें और मेरे फेसबुक पेज को लाइक करें। Thank you.